ये है class seventh English New Gems Ratna Sagar lesson number thirteen, no room for a leopard. और ये chapter लिखा हुआ है रस्किन बॉन्ड के द्वारा। यहाँ पे रस्किन बॉन्ड इस स्टोरी में अपने प्राकृतिक प्रेम को बड़े ही अच्छे से दर्शाते हैं। साथ ही ये भी बताया गया है कि रस्किन बॉन्ड का सामना बहुत से जानवरों से हुआ है और स्पेशली उनमें से एक लेपार्ड भी है जो उनकी घाटी में रहा करता था और उस लेपार्ड का इन पर भरोसा भी हो गया था। लेकिन एक दिन उस घाटी की जो शांति है वो ख़त्म हो गई। ऐसा क्यों हुआ, अब हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। कहते हैं रस्किन बॉन्ड अपनी स्टोरी को नरेट करते हुए, मैंने पहले उस लेपार्ड को तब देखा जब मैं अपने पहाड़ी के नीचे बहते हुए छोटे से झरने को क्रॉस कर रहा था। वो घाटी इतनी गहरी थी कि ज़्यादातर वहाँ पर शैडो रहती थी, यानी छाँव रहती थी, जिससे वहाँ पे रहने वाले बर्ड्स और एनिमल्स को बढ़ावा मिलता था कि वो दिन के समय में बाहर निकल कर आ सकें। कुछ ही लोग वहाँ से जाया करते थे, जिस वजह से वो घाटी उन जंगली जानवरों के लिए एक स्वर्ग की तरह एक सेफ प्लेस बन चुकी थी। मेरे कॉटेज के नीचे एक जंगल था जिसमें ओक और मेपल्स और हिमालयन रोडोडेंड्रन के ट्रीज थे। उन्हीं ट्रीज के बीच में से एक छोटा सा टेढ़ा मेढ़ा रास्ता होकर जाता था। मेरी पहाड़ी के नीचे एक और रास्ता था जिसके दोनों तरफ बड़ी बड़ी घासें थी और उनमें वाइल्ड डॉग रोसिस लगे हुए थे। वहाँ से बहता हुआ झरना किनारों पर लगे हुए छोटे छोटे पत्थरों को बड़े ही प्यार से छूता था। लगभग हर सुबह मैं एक बार्किंग डियर की आवाज़ें सुनता। मैंने वहाँ पर एक पाइन मार्टिन यानी एक नेवले को देखा, एक हैंडसम रेड फॉक्स को देखा, यहाँ तक कि मैंने वहाँ पर एक भालू के कदमों के निशानों को तक पहचान लिया। जी, क्योंकि मैं वहाँ पर रोज़ आया करता था और वहाँ पर किसी भी तरीके से जंगल में कुछ भी डिस्टर्बेंस क्रिएट नहीं करता था, तो वहाँ के बर्ड्स और एनिमल्स बार बार मुझे देखकर मेरे चेहरे के आदी हो चुके थे। कुछ समय बाद वो मेरे आने से भी परेशान नहीं हुआ करते थे। पहले लंगूर और जो ओक और रोडोडेंड्रन ट्रीज पर बैठे हुए पहले एक डाली से दूसरी डाली पर मेरे मुझको देखकर उछला करते थे। अब मुझे बड़ी ही जिज्ञासा से मुझे देखते हैं और अपनी ओक के सूट को ग्रीन सूट को चबा रहे होते हैं। नहीं मतलब कि अब उन्हें कोई भी परेशानी इनसे नहीं होती। लग फिर भी एक शाम के समय एक शाम के समय मैं वहाँ से जा रहा था, किसी की बातें करने की मुझे ट्रीज पे से आवाज़ सुनाई दी। शायद मैं उनकी एक्साइटमेंट की वजह मैं तो नहीं हो सकता। ऐसा लग रहा था जैसे कि वो लंगूर जो मेरे बारे में बात कर रही है वो शायद मुझे किसी तरीके से मुझे किसी खतरे के बारे में मेरे मुझे आगाह कर रहे हो, मुझे बता रहे हो कि तुम्हें तुम्हारे लिए कोई खतरा है।
तभी मैंने देखा कि ऊपर से, पहाड़ी के ऊपर से लुढ़कते हुए छोटे छोटे पत्थरों की बारिश हो रही है मेरी तरफ। मैंने देखा वहाँ पर एक, जब ऊपर की तरफ देखा तो ऑरेंज गोल्ड लेपार्ड एक पोजीशन में पत्थरों के ऊपर करीबन ट्वेंटी फीट मुझसे करीबन बीस फुट की दूरी पर वो खड़ा हुआ था। वो मुझे तो नहीं देख रहा था, वो देख रहा था एक घाटी की तरफ, घाटी की तरफ ही देखे जा रहा था। पर उसे शायद मेरे होने का वहाँ पर पता चल गया था, जिस वजह से उसने धीरे धीरे कर कर अपना चेहरा मेरी तरफ मोड़ना शुरू करा कर दिया। और वो मुझे देखकर थोड़ा सा हैरान हो गया शायद कि मैं मैं वहाँ पर क्या कर रहा हूँ। पर मैंने थोड़ी सी हिम्मत दिला, हिम्मत की और अपने हाथों से तालियाँ बजाई, जिससे कि लेपार्ड बड़े ही आराम से बिना आवाज़ करे उन झाड़ियों में कूद गया। शायद मैंने उसे खाते, खाना खाते वक्त यानी शिकार करते वक्त उसे परेशान कर दिया होगा। पर कुछ ही समय बाद मुझे उस बार्किंग डियर की चिल्लाने की आवाज़ आई। मैं समझ गया कि उसका शिकार हो चुका है और शिकार अभी भी जारी है। वो लेपार्ड, अब लेपार्ड के बारे में बता रहे हैं कि लेपार्ड कैट फैमिली का ही मेंबर है जो लगभग इंडिया से एक्सटिंक्ट होते जा रहे हैं, यानी ख़त्म होते जा रहे हैं। और मैंने ऐसा ही एक लेपार्ड जो इंडिया में बहुत ही कम है, ऐसा ही लेपार्ड इतने नज़दीक से देखा और वो भी मसूरी में। शायद हो सकता है कि आसपास में काटे जाने वाले जंगलों की वजह से वहाँ के जानवर हमारी इस छोटी सी हील में आ चुके हैं, इस हरी भरी वैली में। कुछ समय पहले, ये कह रहे हैं कुछ हफ्ते पहले मैंने उस लेपार्ड को शायद देख लिया था, उसका आभास मुझे हो चुका था उसके होने का। ऐसा क्यों है? क्योंकि एक समय ऐसा था कि मुझे लग रहा था कि कोई मुझे फॉलो कर रहा है। एक दिन मैं अपने घर के लिए बहुत ही, घर के लिए मुझे देरी हो चुकी थी। कोई दो आँखें मुझे बड़ी तेज़ी से घूर घूर कर झाड़ियों में से देख रही थी। मैं सीधा खड़ा रहा, मुझे बहुत डर लग रहा था, मेरा दिल बड़ी तेज़ी तेज़ी से धड़क रहा था। तभी वो आँखें जो मुझे घूर रही थी वो डांस करने लगी। मुझे रियलाइज़ हुआ ये कोई आँखें नहीं है, ये तो फायर फ्लाइज हैं। तो मेरे मतलब उसके डर ख़त्म हो गया यहाँ पर। मई और जून के महीने में यहाँ पर ये हिल्स, ये पहाड़ियाँ ज़्यादातर ब्राउन कलर की दिखाई देती है, यहाँ तक कि यहाँ पे पेड़ पौधे भी सूख गए होते हैं। पर फिर भी बहते हुए झरने के पास वाली जगहों पर हमेशा ठंडी और हरी भरी घासें देखने को मिलती हैं, जो कंटिन्यूअसली लगातार बढ़ती रहती हैं। एक दिन मैंने उस बार्किंग डियर जो लेपार्ड ने खा लिया था उसका आधा खाया हुआ शरीर को देखा। मैं सोचने लगा क्यों इस लेपार्ड ने इस अपने इस खाने को अधूरा छोड़ दिया और इसको छिपाया भी नहीं। शायद हो सकता है कि खाने खाते वक्त यानी इसका शिकार करते वक्त किसी ने इसको डिस्टर्ब कर दिया होगा। फिर जब मैं पहाड़ी के ऊपर चढ़ा तो मैंने देखा कि वहाँ ओक के पेड़ के नीचे कुछ हंटर्स हैं। वो हंटर्स मुझसे पूछ रहे थे कि क्या तुमने किसी लेपार्ड को देखा है। मैंने मना किया कि मैंने किसी लेपार्ड को नहीं देखा। उन्होंने कहा कि यहाँ पे ज़रूर एक लेपार्ड है, क्योंकि हंटर्स ने यानी शिकारियों ने एक डियर के आधे खाए हुए शरीर को वहाँ पे देखा था और साथ ही लेपार्ड के पंजों के निशान को भी वहाँ पर उस जंगल में ढूंढ लिया था, क्योंकि वो हमेशा वहाँ पर आया करते थे। Almost every in every evening, हर समय, हर शाम के समय उन्हें उन गन, उनके गन्स की आवाज़ें सुनाई देती चलने की, जैसे कि वो हमेशा गन्स को लेकर फायर करने के लिए हमेशा रेडी रहा करते थे। वो मुझसे, उन्होंने मुझसे कहा कि यहाँ पर ज़रूर एक लेपार्ड है और लेपार्ड होने की वजह से तुम्हें तो एक अपने पास एक गन रखनी चाहिए अपनी सुरक्षा के लिए। तो मैंने कहा मुझे उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मेरे पास कोई गन नहीं है, ना ही ज़रूरत है। यहाँ पर कुछ ही बर्ड्स देखने को हमें मिल सकती हैं और लंगूर तो अब जा ही चुके हैं। और वो ये इसलिए क्यों कह रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर जो शिकारियाँ हैं वो बार बार गन चलाते हैं तो जानवर, आधे जानवर यहाँ से डर कर भाग चुके हैं। तो नेक्स्ट बता रहे हैं कि रस्किन बॉन्ड कि मैंने उन इंसानों के बारे में, मतलब उन हंटर्स के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं सोचा और ज़्यादा कोशिश किया कि उनको अवॉइड किया जा सके। फिर एक दिन मैं उस झरने को क्रॉस कर कर, ठीक है, झरने को पार कर कर परिटिब्बा पर चढ़ा। परिटिब्बा क्या है? एक हिल पर, पहाड़ी पर एक जगह है जहाँ पर कोई नहीं रहता है, सिर्फ वहाँ पर खंडर हैं और झाड़ी वगैरह या स्क्रब्स वगैरह, पेड़, अनवांटेड प्लांट्स वहाँ पर उगे हुए हैं। वहाँ पर चढ़ना बड़ा ही मुश्किल था क्योंकि वहाँ पर कोई जाने के लिए, उसके ऊपर जाने के लिए कोई भी रास्ता नहीं था। तो बड़ी ही मुश्किल से मुझे मेहनत करके पत्थरों और पेड़ों की जड़ों को पकड़कर ऊपर चढ़ना पड़ा। जैसे ही मैं ऊपर पहुंचा तो मैंने देखा वहाँ खाली जगह पर सिर्फ कुछ पाइन ट्रीज के पेड़ हैं जिनकी ब्रांचेस हवाओं से झूल रही हैं। फिर मैंने आगे बढ़ा तो मुझे मिले कुछ खंडर्स, और वो खंडर किसके हैं? कोई खंडर है जो जहाँ पर कोई पहले रहा करता होगा, अब खंडर बन चुके हैं। और कुछ मलबे थे उस खंडर के जिन पर कुछ अनवांटेड प्लांट्स यानी वीड्स, कुछ ये प्लांट्स के भी नाम है, डेंडिलन, नेटल्स, सोरेल, ये सभी प्लांट्स उन पर उगे हुए थे। जैसे ही मैं उस खंडर जिसमें छत नहीं थी, ऐसे बिना छत के खंडर के अंदर बढ़ा तो बड़े ही सन्नाटा था वहाँ पर। मैं बिल्कुल सन्नाटे के बीच फंस गया था। मुझे ऐसा लग रहा था कि जैसे सन्नाटा ही मेरी कानों में गूंज रहा हो, कोई भी नहीं था वहाँ पर। पर फिर भी मुझे किसी के होने का अंदाज़ा हो रहा था, मुझे महसूस हो रही थी कि यहाँ पर ज़रूर कोई है, क्योंकि मुझे एक स्मेल आ रही थी किसी कैट फैमिली के किसी मेंबर्स की, यानी कैट फैमिली की प्रजाति के, यानी लेपार्ड की ये सोच रहे हैं। तो मैं वहाँ पर रुक गया और एक इधर उधर देखने लगा। मैंने अपने आप को वहाँ पे अकेला पाया, मैं बहुत ही अकेला था वहाँ पर। यहाँ पर कोई पत्तियाँ तक नहीं हिल रही थी, ना ही कोई छोटे मोटे पत्थर हिलने की कोई आवाज़ आ रही थी।
वो खंडर जो मैंने देखे थे उनकी छत आसमान की तरफ खुली हुई थी, मतलब खुले हुए थे, और वो गिर कर एक दूसरे से लगकर, दीवारें जो टूटी थी उनकी, वो एक दूसरे से लगकर उन्होंने एक तरीके से गुफा बना ली थी और शायद ऐसा लग रहा था अंधेरी गुफा में कोई अंदर बैठा हुआ है। जैसे ही मैं उस गुफा के और नज़दीक गया तो मुझे वो स्मेल और ज़्यादा आने लगी। जैसे जैसे मैं आगे बढ़ता रहा वो स्मेल और ज़्यादा तेज़ होती गई। फिर मैं वहाँ पर तुरंत दोबारा से फिर से रुक गया। मैं रुक कर ये सोचने लगा कि क्या होगा अगर मुझे वहाँ पर एक लेपार्ड मिल गया, तो लेपार्ड अगर मिल गया तो इन पर हमला कर सकता है। नेक्स्ट उन्होंने फिर ये भी सोचा कि शायद यहाँ पर वो लेपार्ड अपना रात में शिकार करने के बाद आराम करता होगा, तो उन्होंने आगे जाने की सोची नहीं, तो वहीं वो वहीं पर रहे और वहाँ पर देखा उन्होंने कि कोई जानवर उन्हें अंदर से देख रहा है, ठीक है, उन्हें देख रहा है, उन्हें रिकॉग्नाइज पहचान भी रहा है कि एक इंसान अकेला इस जंगल में खड़ा हुआ है बिना किसी हथियार के। फिर भी उन्होंने उसके विजिट को एक फ्रेंडली वे में लिया, ठीक है, एक दोस्ती भरे अंदाज में। मतलब दोस्ती भरे अंदाज का मतलब है कि उन्होंने उस जानवर ने इनको रस्किन बॉन्ड को किसी तरीके से भी नुकसान नहीं पहुंचाया और फिर बस उनको इग्नोर कर दिया। जैसे कि उन्हें रस्किन बॉन्ड पे यानी यहाँ पे ओतर पे, सॉरी राइटर पे भरोसा हो गया हो। फिर राइटर फिर अपनी नरेटिंग को जारी रखते हैं और बता रहे हैं कि मैंने और आगे जाने की हिम्मत नहीं करी, मुझे हिम्मत नहीं थी कि मैं और आगे जा सकूं, ना ही मैंने किसी तरीके से फिजिकली कांटेक्ट या फिर किसी चीज़ को टच किया, और ना फिर मैंने लास्ट बार उस क्रिएचर को, सुंदर क्रिएचर को देखा और शायद मैं वो जो क्रिएचर था वो किसी भी पत्थरों पे छलांग लगाकर मेरे पास आ सकता था। शायद उसका ट्रस्ट मुझ पर आ गया था, मतलब उसका मुझ पर भरोसा हो गया था, जो मैं चाहता था कि उसका मुझ पर भरोसा रहे। पर क्या किसी लेपार्ड का किसी इंसान पर भरोसा करना क्या उसके लिए एक गलती है कि वो मुझ पर विश्वास कर रहा है? अब देखो ऐसा क्यों ये राइटर सोच रहे हैं, इसके बारे में हम नेक्स्ट पैराग्राफ से पता करेंगे। क्योंकि अगले ही दिन जब वो झरने को पार कर कर उसी रास्ते पर आ रहे थे तो किसी के चिल्लाने की यानी तेज शोर शराबे की और ड्रम के बीटने की आवाज़ें उन्हें सुनाई दी। ये शिकारी थे जो अपने ड्रम बजा रहे थे और तेज तेजी से आवाज़ें निकाल रहे थे। उनके कंधों पर बैम्बूस के पोल्स लगे हुए थे, शोल्डर्स पर, ठीक है, शोल्डर्स पर बैम्बूस के पोल्स लगे लटके हुए थे और उस पोल्स पर वो जानवर जिसके पैर ऊपर की तरफ लटके हुए थे और सिर नीचे की तरह था, और उसका शरीर, उस लेपार्ड का शरीर मर चुका था, मतलब उसमें जान नहीं बची हुई थी। उसके गले पर निशाना बनाया गया था, गले पर वार किया गया था, जिसकी वजह से उसकी डेथ हुई होगी। वो अब जो शिकारी हैं वो कह रहे हैं कि हमने कहा था ना कि यहाँ पर एक लेपार्ड है, यानी वो इस बात को एक मज़ा के तौर पर एक हंसमुख स्वभाव में कह रहे हैं, देखो हमने कहा था ना कि यहाँ पे एक लेपार्ड है, देखो है ना एक ये नमूना। अब नरेटर कह रही हैं हाँ ये एक सुंदर लेपार्ड हुआ करता था। बस इतना कहने के बाद वो अपने घर की तरफ बड़े ही शांति भरे स्वभाव में चल देती हैं। वो जंगल में बहुत, उस जंगल से, जिस जंगल से वो जा रहे थे उस जंगल में अब बहुत ज़्यादा शांति थी। लगभग सभी बर्ड्स और एनिमल्स, ऐसा लग रहा था उनको देखकर कि उनका ट्रस्ट, उनका भरोसा टूट चुका है। मैं उसी पोएम्स को याद कर रहा था जो डी एच लॉरेंस ने लिखी हुई थी। As I climb the steep and lonely path to my home, जैसे ही मैं वहाँ पर अपने अकेला उस रास्ते पर जा रहा था, मेरे मन में वही लाइंस, वही पोएम्स की लाइन बार बार गूंज रही थी। और वो पोएम की लाइंस क्या थी? There was room in the world for a mountain lion and me. ठीक है, यही पोएम थी। तो मन मतलब क्या था कि रस्किन बॉन्ड ने क्यों कहा था कि इस लेपार्ड का एक इंसान पर भरोसा भरोसा करना बिल्कुल भी ठीक नहीं है, उसका हमें यहीं से पता चला क्योंकि उसने भरोसा कर लिया, जिस वजह से उसने शिकारियों को पर भी भरोसा कर लिया होगा, जिस वजह से उसकी डेथ हो गई होगी। तो उसने यहाँ पर राइटर पर ही भरोसा करा, इस वजह से राइटर पर भरोसा करने की वजह से उसने सभी इंसानों पर भरोसा कर लिया, उसने सभी सोच लिया कि सभी इंसान सही है, जिसकी वजह से उसकी डेथ हो गई। तो ये सोचना उसका बिल्कुल गलत था। तो यही चैप्टर अब यहाँ पे फिनिश होता है। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करना है। Thank you, have a nice day.